आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हम सभी का फेवरेट, बहुत ही मज़ेदार, ऊपर से एकदम कुरकुरा Crunchy और अंदर से सॉफ्ट ज़बरदस्त वाला Sabudana Vada. आज की मेरी यह रेसिपी देखने के बाद आपके Sabudana Vada सबसे बेस्ट बनेंगे, Crunchy व कुरकुरे, ना ज़्यादा तेल पिएंगे, न फटेंगे और ना ही नरम पड़ेंगे, बिल्कुल कुरकुरे और Crunchy ही बनेंगे। तो आइए फटाफट से शुरू करते हैं। यहाँ हम सबसे पहले एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। यहाँ मैंने एक कप साबूदाना लिया जो दो से तीन घंटे पहले पहले ही भिगो के रख दिए थे। यहाँ पे दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्च और यहीं पे साथ ही स्वाद के लिए मैं आधा कप मूंगफली दाना पाउडर डाल रही हूँ। मिक्सी में मूंगफली दाना लीजिए, मिक्सी में पीसिए और पाउडर बना लीजिए। और यहीं पे बारीक कटा धनिया भी डाल दिया मैंने। अब हम इन सभी चीज़ों का अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमारा साबूदाना कितना खिला खिला बना है, बिल्कुल इसी तरह तैयार हो मोतियों की तरह। तो हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि आपका साबूदाने में थोड़ा बहुत भी पानी है तो आप इसे जाली वाले बर्तन में रख दीजिए, जिससे कि क्या होगा कि सारा पानी जो निकल जाएगा बाहर और साबूदाना बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं बनेंगे। यहीं पे मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और यहीं पे स्वाद के लिए मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ जो हम व्रत में खाते हैं। और यहीं पे मैंने आधा चम्मच जीरा पाउडर लिया है। जीरा पाउडर को भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहीं पे हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हमने पहले ही कद्दूकस कर लिया था। इससे क्या होगा कि हमारे Sabudana Vada और भी क्रिस्पी और Crunchy बनेंगे आलू डालने हम आलू डालने से। तो हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू डालने से क्या होगा कि हमारे साबूदाने बिल्कुल भी नहीं फटेंगे, बहुत ही स्मूथ और चिकने बनेंगे अच्छे, बहुत ही बढ़िया। अगर आपको लगे कि आपके साबूदाने थोड़े बहुत भी गीले हैं तो अगर आपको लगे तो आप इसमें साबूदाना में आटा डाल सकते हो। जो भी हम व्रत में खाते हैं, राजगिरा का आटा या सिंगाड़े का आटा, जो भी हम आप खाते हो वो डाल सकते हो इसमें। तो मैं देखिए इसमें थोड़ा सा निकाल रही हूँ। तो ये बिल्कुल छोटे अच्छे से छोटे छोटे से अच्छे से वड़े की तरह बनाने हैं, मीडियम साइज़ में बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से बना सकते हो छोटे बड़े। इसी तरह से हम सारे वड़े बना लेंगे, बिल्कुल किनारों को स्मूथ करते हुए, जिससे कि हमारे Sabudana Vada बिल्कुल भी तेल में फटेंगे नहीं और एकदम Crunchy व कुरकुरे बनेंगे। ये इस तरह से आपको लगे तो इसको आप किनारों से स्मूथ कर दीजिए अच्छे से, तो हमारे Sabudana Vada बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। इसी तरह से हम सभी वड़े बना लेंगे। अगर आपको लगे कि आप कोई सी चीज़ जो भी आप व्रत में न खाते हो तो आप वह न डाल न डालें, आप उन्हें हटा सकते हो। तो इसी तरह से हम सारे साबूदाना के वड़े बना लेंगे, छोटे बड़े मीडियम साइज में। ये लीजिए हमारे वड़े बिल्कुल बन के तैयार है। तो आइए हम फटाफट से इन्हें फ्राई करेंगे। यहाँ तेल मैंने पहले ही गर्म रख दिए थे। तेल को बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए और हम इसे अब मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे।
हमें सब एक साथ नहीं डालना है, थोड़े थोड़े ही हमें डालना है। अब कुछ देर बाद हम इसे उलट पुलट करके पलटा लेंगे। तो देखिए हमारे Sabudana Vada कितना बढ़िया कलर आ गया है, बहुत ही बढ़िया और Crunchy कुरकुरे बने हैं। तो आइए हम फटाफट से Sabudana Vada को और भी टेस्टी और मज़ेदार बनाने वाली चटनी जो हम व्रत में खाते हैं, आइए फटाफट से हम लीजिए मिक्सर का जार। यहीं पे मैंने एक मुट्ठी धनिया धो के अच्छे से रख लिया था, फ्रेश ताज़ा धनिया, और यहीं पे मैं थोड़ा पुदीना डाल रही हूँ। यहीं पे दो से तीन कट्टी हरी मिर्च डाल दूँगी, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। यहीं पे दो चम्मच मैंने दही लिया है, ये चटनी को और भी टेस्टी बनाता है। यहीं पे मैंने एक चम्मच यानी एक नींबू का रस लिया है। यहीं पे सेंधा नमक भी डाल रही हूँ। अगर आप दही नहीं पसंद करते हो तो आप इसमें मूंगफली दाने का पाउडर भी डाल सकते हो एक चम्मच, इससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। ये लीजिए हमारी चटनी भी बिल्कुल तैयार है। इसी तरह से आप भी बनाएं, बहुत ही बढ़िया बनेगी यह चटनी, धनिया पुदीना की चटनी। चटनी के फ्लेवर को बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ दही डाला है, आप चाहे तो मूंगफली दाने भी का पाउडर भी डाल सकते हो। आप ऐसी कोई सी भी चीज़, चीज़ हो जो आप व्रत में ना खाते हो तो आप उन्हें ना डालें। ये लीजिए हमारा Sabudana Vada बिल्कुल तैयार है बिना, बिना किसी झंझट के। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि मैं आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचा सकूं।